Harpal Cheema केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण की अध्यक्षता में आयोजित Pre-Budget बैठक में भाग लेने के लिए दिल्ली में है। इस दौरान वित्त मंत्री Harpal Cheema ने खबर फास्ट से बातचीत की है। इस दौरान केंद्र से Budget में क्या कुछ मांगा जाएगा, ये सारा ब्यौरा Punjab के वित्त मंत्री ने बताया। आइए सुनते हैं क्या कुछ कहा Punjab के वित्त मंत्री Harpal Cheema ने।
आज Pre-Budget मीटिंग है और इस मीटिंग में शामिल होने के लिए Punjab के Finance Minister Harpal Cheema भी दिल्ली में मौजूद हैं। वो जाएंगे और निर्मला सीतारमन से Punjab के मुद्दों को लेकर अपना जो भी पॉइंट है, जो भी उनको चाहिए या ग्रांट को लेकर अपनी बातचीत Punjab के लिए निर्मला सीतारमन के सामने रखेंगे। हमारे साथ बात करने के लिए भी मौजूद हैं। सर, आज बैठक हो रही है, Pre-Budget मीटिंग है, काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि कोरोना काल के बाद शायद ये पहली ऐसी बैठक होगी, मीटिंग होगी और Budget भी आएगा जिससे कोरोना के दौरान हमने जो भी कंसिक्वेंसेस देखे हैं उससे उभरने का मौका मिलेगा। Punjab कौन-कौन से मुद्दों पर अपनी बातें रखने वाला है और उनसे ग्रांट मांगने वाला है?
देखिए, बिल्कुल ये आपकी बात बिल्कुल सही है कि कोरोना के कारण बहुत सारी आर्थिक दिक्कतें सभी स्टेटों को आई, उसके लिए हम स्पेशल आर्थिक पैकेज की भी मांग करेंगे और बहुत सारे जो तमाम केंद्र के Budget होते हैं उनमें हम Punjab का हिस्सा कैसे बढ़ाया जाए उसको भी हमने पूरा हमारा ब्लूप्रिंट तैयार किया हुआ है। उसको केंद्र सरकार के हमारे जो मंत्री गण हैं उनके सामने रखेंगे कि Punjab का, Punjab एक बॉर्डर स्टेट है, बॉर्डर स्टेट में सिक्योरिटी की समस्या होती है, उसको उसका Budget कैसे बढ़ाया जाना चाहिए, बॉर्डर पे कैसे इंडस्ट्री, इंडस्ट्रियल हब बॉर्डर को कैसे बनाया जाए ताकि हमारा जो यूथ है, हमारा जो युवा है, वहाँ जाके वो नौकरी करे, वहाँ जाके वो अपना रोज़गार के लिए काम करे। सो ऐसे सभी तमाम मुद्दों हम केंद्र सरकार के आगे रखेंगे। और इसके अलावा पराली की बहुत बड़ी समस्या सरकार के आगे हमारी डिमांड रखेंगे कि बिल्कुल उसके लिए तुरंत पैसा रिलीज किया जाए। और इसके अलावा मैं समझता हूँ जो आरडीएफ का पैसा है, रूरल डेवलपमेंट का फंड का पैसा जो बहुत लंबे अरसे से केंद्र सरकार की तरफ हमारा Punjab स्टेट का पेंडिंग पड़ा है, उसको तुरंत रिलीज करवाने के लिए भी हम गुहार लगाएंगे।
सर, जिस तरीके से पहले Budget और रेल Budget अलग-अलग आता था, लेकिन अब दोनों इकट्ठा आता है, तो क्या Punjab को लेकर रेलवे से भी कोई मांग है आपकी?
बिल्कुल, जो वंदे भारत ट्रेन जो अभी एक नया इनिशिएटिव गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने शुरू किया है कि वंदे भारत ट्रेन जो शुरू किया, उसकी हमारी डिमांड है कि वो ट्रेन जो है दिल्ली से चलकर हमारे सबसे धार्मिक स्थान जो अमृतसर साहब तक शुरू की जाए और इसके अलावा दिल्ली से चलकर बठिंडा तक शुरू की जाए, क्योंकि वो हमारा मालवे का एक हब है, वहाँ से कपास की, वहाँ पे कॉटन की बहुत बेल्ट है, वहाँ से हमारा कारोबार आगे बढ़ सके। और तीसरा जो है राजपुरा से, राजपुरा से चंडीगढ़ की, क्योंकि चंडीगढ़ से रेस्ट ऑफ का जो हमारा पूरा मालवा है या पूरा Punjab है वो चंडीगढ़ से रेलवे ट्रैक के धीरे नहीं जुड़ा हुआ, और पटियाला से राजपुरा से चंडीगढ़ को कैसे जोड़ा जाए, उसके लिए बहुत ये long since long pending demand है, इसको तुरंत पूरा किया जाए। ऐसी सभी डिमांड्स हमने लिखित लिखित में लेके जा रहे हैं ताकि उसको उनके आगे पेश कर सकें।
सर, Punjab एग्रेरियन स्टेट है, एग्रीकल्चर प्राइम मुद्दा है, लेकिन एग्रीकल्चर के साथ साथ हम देख रहे हैं कि पराली की समस्या भी लगातार सामने आ रही है। इन्वायरमेंटल मुद्दा है, बहुत बार सुप्रीम कोर्ट ने भी हिदायत दी कि इसको कंट्रोल किया जाए, तो Punjab इसको लेके क्या स्टैंड रखता है और निर्मला सीतारमन से क्या मांग करेगा, क्या मदद मांगेगा कि सेंटर क्या रोल प्ले करे इसमें?
देखिए, बिल्कुल हमने एक ब्लूप्रिंट तैयार किया है और केंद्र सरकार के आगे रखेंगे कि इस समस्या से निजात कैसे पाई जाए, इस समस्या का हल क्या हो, उसके लिए हमने तैयार किया। केंद्र सरकार के हम मांग करेंगे एक हमें आर्थिक पैकेज दे दिया जाए ताकि हम किसानों को वो पैसा आगे पैसा देकर इस समस्या से समस्या का हल करें, क्योंकि ये वातावरण की समस्या पूरे देश की समस्या है, उसके लिए हमने एक डॉक्यूमेंट्री तैयार की है, वो केंद्र सरकार के आगे रखेंगे।
सर, मेरा आखिरी सवाल आपसे ज़रूर ये होगा कि जिस तरीके से लगातार ओपीएस का मुद्दा काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और आप लोगों के मैनिफेस्टो में भी था, आपने लागू भी किया, नोटिफिकेशन भी जारी किया, पर क्या लगता है आपको कि ये फैसला Punjab में लागू संभव होगा करना, क्योंकि जिस तरीके से लगातार पैसे की ज़रूरत होती है और Punjab कहीं ना कहीं डेफिसिट में चल रहा है?
बिल्कुल, जो हमने गारंटियां हमारे सुप्रीमो अरविंद केजरीवाल जी ने, Punjab के मुख्यमंत्री सर भगवंत सिंह मान ने ड्यूरिंग the election Punjab के लोगों को दी थी, वो हम सभी गारंटियां पूरी कर रहे हैं, चाहे ओपीएस की स्कीम हो, चाहे चाहे 300 यूनिट देने वाली स्कीम हो, वो हम लागू कर चुके हैं। वो सभी जितने हमें उसका Budget का प्रबंध कर रहे हैं, बिल्कुल हम लागू कर, जितनी भी हमारी गारंटियां हैं उनको हम 100% लागू करेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Thank you.
तो ये थे हमारे साथ बात करने के लिए Punjab के Finance Minister Harpal Cheema, जिन्होंने साफ तौर पर कहा कि जितनी भी गारंटीज अरविंद केजरीवाल की सरकार ने और भगवंत मान की सरकार ने Punjab वासियों को दी है वो सब कुछ पूरा करेंगे। मांग करेंगे कि Punjab को आर्थिक सहायता दी जाए ताकि Punjab का डेवलपमेंट बेहतर तरीके से हो सके, चाहे वो कृषि हो, चाहे वो एनवायरनमेंट हो, चाहे वो रेल हो, तमाम मुद्दों पर साथ Harpal Cheema अपना जो भी प्रस्ताव है वो निर्मला सीतारमन के सामने आज बैठक में रखेंगे, माना जा रहा है।